जय हिंद दोस्तों, welcome to the Sarkari job. यह हमारी NMDC की तीसरी क्लास है। इससे पहले वाली क्लास को आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। आज की क्लास में भी हम वेल्लोर ज़िले का जो लोकल जीके होता है वही देखने वाले हैं। इससे पहले भी हमने वेल्लोर ज़िले के ऊपर एक क्लास आपको प्रोवाइड करा दी है, प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हो। हम आपकी NMDC की पूरी प्रिपरेशन करवाएंगे इसी चैनल के माध्यम से, उसमें जीके और टेक्निकल के क्वेश्चन भी आपके इंक्लूड रहेंगे। तो जो भी लोग चैनल से नए जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। जो भी आपके पास स्टडी ग्रुप है या जो भी स्टडी से रिलेटेड रिसोर्सेज है वहाँ पर आप वीडियो को शेयर कर सकते हो। तो चलिए आज की क्लास को करते हैं स्टार्ट। आज की क्लास हमने पिछली क्लास में कितने ट्वेंटी क्वेश्चन देख लिए थे, आगे के क्वेश्चनों को हम आज देखेंगे। ट्वेंटी वन नंबर का आपका आज का पहला क्वेश्चन रहेगा। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्या पूछा है इसमें, जिले के जिले में कर्नाटका विधानसभा क्षेत्र कितने हैं? जो कर्नाटका है इसके कुल विधानसभा क्षेत्र जिले में कितने हैं? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा पाँच है। कौन कौन से हैं? काम्पली है, बेल्लूरी है, बेल्लारी शहर भी है, सिरगुप्पा है और संदूर है। संदूर को कहीं कहीं आपको संदूरी नाम भी लिखा हुआ मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू नंबर का, जिले में श्रम का कितना प्रतिशत कृषि पर निर्भर है? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा कुल पचहत्तर प्रतिशत जो है जिले का श्रम कृषि पर निर्भर है। तेईस नंबर का क्वेश्चन है आपका, 2011 की जनगणना के अनुसार बेल्लारी की कुल जनसंख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका चौबीस लाख बावन हज़ार पाँच सौ बयानवे व्यक्ति। कितनी है? चौबीस लाख बावन हज़ार पाँच सौ बयानवे व्यक्ति। यह 2011 की जनगणना के अनुसार है। अगला क्वेश्चन है, जिले की प्रमुख फसल क्या है? तो इसका राइट आंसर आप देखिएगा, कपास, ज्वार, मूंगफली, चावल आदि यह जिले की प्रमुख फसलें हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 25, बेल्लारी रेल मार्ग कहाँ कहाँ से पड़ता है? जो बेल्लारी है इसको रेल मार्ग कहाँ कहाँ से पड़ता है? तो ध्यान में रखिएगा, एक हो गया बेंगलुरु से, सेकंड है रायचूर से, थर्ड है आपका तिरुपति से, फिर हुबली से, फिर गुंतकल से और विजयवाड़ा से। इतनी जगह से जो बेल्लारी जिला है यह रेल मार्गों से जुड़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे लोकल क्वेश्चन ही अधिकतर NMDC के एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक एक क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, जिंदल हवाई अड्डा बेल्लारी से कितना दूर है? जो जिंदल हवाई अड्डा है यह बेल्लारी से कितना दूर है? तो यह 30 किलोमीटर दूर है। अगला क्वेश्चन है आपका 27 नंबर का, इसमें क्या पूछा है, बेल्लारी का वाहन पंजीयन क्रमांक क्या है? देखिए यह क्वेश्चन हमने पिछले वीडियो में बताया था, लेकिन उसमें थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, जो कि प्रिंट मिस्टेक था। मैंने आपको पिन भी कर दिया था कमेंट करके, आप देख लीजिएगा उसको। जो बेल्लारी का वाहन पंजीयन क्रमांक है वो के एन हो गया था, लेकिन उसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, के ए थर्टी फोर, के ए चौंतीस जो है यह वाहन पंजीयन क्रमांक है, जो आपका व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, जहाँ पर लिखा रहता है ना, जैसे एम पी का रहा तो एम एच रहेगा, एम वो रहेगा, महाराष्ट्र का रहा तो एम एच रहता है। उसी टाइप का जो बेल्लारी है वहाँ का क्या है, के एन ओ सॉरी के ए है, के एन पिछले वीडियो में लिखवा गया था, तो आप उसको सही कर सकते हो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है, बेल्लारी में कुल कितने तालुका हैं? देखिए तालुका जो है यह भी हमसे मिसमिट मिसमैच हो गया था वहाँ पर, तो आप इसको भी ध्यान रखिए कि वहाँ हमने बताया थे कुल 5 तालुका है, लेकिन बेल्लारी में जो है यह कुल 7 तालुका है। कौन कौन से है उसके नाम भी आप देख लीजिए, नाम थोड़े टिपिकल हैं, याद रखने की कोशिश कर सकते हो तो कीजिएगा। देखिए फर्स्ट नाम है आपका हदागली, सेकंड नाम है आपका, ये तो बहुत ही कठिन नाम है, क्या है सेकंड नाम का? हगारी बोम्मन नाहल्ली। क्या है? हगारी बोम्मन नाहल्ली। थर्ड नाम है आपका हॉस्पिटाई, फिर आपका सिरगुप्पा है, फिर बेल्लारी है, संदूर है और कुंडलिगा। जो कुंडलिगा या कुंडलिगी जिसको कहते हैं वो भी एक आपका बेल्लारी का तालुका है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 29, बेल्लारी जिले में कौन सा किला है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो बेल्लारी जिला है वहाँ पर कौन सा किला है? तो वहाँ पर बेल्लारी का किला है, इसी के नाम पर इस शहर का नाम भी पड़ा है बेल्लारी। तो कौन सा किला है वहाँ पर? बेल्लारी का किला है बेल्लारी जिले में। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 30, बेल्लारी किले का दूसरा नाम क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है यह भी आपके लिए। तो जो बेल्लारी का किला है इसका जो नाम है, दूसरा नाम जिसको आप कह सकते हो या उपनाम कह सकते हो, यह है बल्लारी गुड्डा या फोर्ट हिल्स। बल्लारी गुड्डा या फोर्ट हिल्स होता है दूसरा नाम। जो गुड्डा है इसका मतलब पहाड़ी होता है वहाँ पर, याद रखिएगा, जो कन्नड़ भाषा है आपकी उसमें। अगला क्वेश्चन है आपका, बल्लारी किला किस पर्वतमाला पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा संदूर पर्वतमाला पर स्थित है। किस पर्वतमाला पर स्थित है बल्लारी का किला? तो यह संदूर पर्वतमाला पर स्थित है। यह जो बल्लारी का किला है यह वहाँ की एक प्राकृतिक धरोहर है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे, तो आप याद रखिएगा। और जो लोग पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं वो Telegram group से जुड़ जाइए, टेलीग्राम में आपको पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, बेल्लारी शहर को किस उपनाम से जाना जाता है? जो बेल्लारी शहर है इसको किस उपनाम से जाना जाता है? तो स्टील सिटी ऑफ इंडिया भी कहा जाता है इसको। कौन सी city? Steel city of India भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ लोहा और स्टील की अधिक मात्रा में खनन होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 33, 33 नंबर का क्वेश्चन है आपका, दारोजी भालू अभ्यारण्य कहाँ है? देखिए जो बेल्लारी है यहाँ पर एक भालू अभ्यारण्य भी है जिसका नाम क्या है? दारोजी भालू अभ्यारण्य। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा बेल्लारी में ही है दारोजी भालू अभ्यारण्य। अगला क्वेश्चन है आपका, कुमार स्वामी मंदिर कहाँ पर स्थित है? जो बेल्लारी डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर कुमार स्वामी मंदिर है, और कुमार स्वामी मंदिर किस स्थान पर है? तो यह संदूरी में है। हमने आपको पहले बताया था कि जो संदूर है इसका कहीं कहीं नाम आपको संदूर भी लिखा हुआ मिल जाएगा, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? संदूरी में है कुमार स्वामी मंदिर। अगला क्वेश्चन है, जिले का मुख्य राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा राजमार्ग 67।
जो राजमार्ग क्रमांक 67 है यह जिले का मुख्य राष्ट्रीय राजमार्ग है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर 36, बेल्लारी किन प्राकृतिक आपदाओं का अधिकांश शिकार होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह भी। जो बेल्लारी जिला है यह भारी वर्षा के कारण यह अधिकतर क्या होता है कि यह प्राकृतिक आपदाओं के कारण शिकार होता है, जिसमें आ जाएगा आपका भारी वर्षा। कौन सा? भारी वर्षा का अधिकतर शिकार बना रहता है बेल्लारी जिला। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, क्या बोला इसमें, NMDC के अलावा यहाँ पर और कौन कौन से उद्योग है? जो आपका बेल्लारी जिला है यहाँ पर आप जानते हो कि NMDC की खान तो है ही, उसके साथ साथ यहाँ और भी अन्य उद्योग है। कौन कौन से उसमें जो मुख्य उद्योग है वह आ जाएगा आपका सातवाहन स्टील प्लांट। सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, आप इसको स्टील कर दीजिएगा, सातवाहन स्टील प्लांट है। सेकंड आपका जिंदल जो विजयनगर स्टील प्लांट है, और यहाँ पे मुकुंद स्टील और कल्याणी स्टील, यह मुख्य यहाँ के औद्योगिक उपक्रम है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, बेल्लारी में कुल कितने औद्योगिक इकाइयाँ हैं? तो यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा बेल्लारी में कुल 23 मुख्य औद्योगिक इकाइयाँ है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, बेल्लारी में बैंक ऑफ इंडिया की मुख्य शाखा कहाँ पर है? देखिए पिछली बार जो NMDC का एग्जाम हुआ था उसमें ऐसे ही क्वेश्चन पूछे गए थे। जो लोगों ने एग्जाम दिया होगा वह जानते होंगे कि ऐसे क्वेश्चन NMDC पूछता है, इसलिए हमने इस वीडियो में ऐसे क्वेश्चन आपके लिए इंक्लूड किए हुए हैं। क्या पूछा इसमें कि बेल्लारी में बैंक ऑफ इंडिया की मुख्य शाखा कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर आप ध्यान में रखिएगा, VVS building new KSRTC क्या है, KSRCT bus stand Bellary. जो बस स्टैंड का है बेल्लारी का, वहाँ पर बैंक ऑफ इंडिया की मुख्य शाखा स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, बेल्लारी में किस किस बैंक की शाखाएं हैं? ध्यान में रखिएगा आप, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो बेल्लारी जिला है या जो बेल्लारी डिस्ट्रिक्ट है इसमें कौन कौन सी बैंक की शाखाएं हैं? तो देखिए एक है सीबीआई जिसको आप सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया भी कहते हैं, एक है यहाँ पे बीओआई जिसको आप बैंक ऑफ इंडिया भी कहते हैं, एक है यहाँ पर एसबीआई जिसको आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भी कहते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर सिंडिकेट बैंक की भी शाखा है और प्रगति कृष्णा ग्रामीण बैंक की भी शाखा है। उसके साथ साथ यहाँ पे कर्नाटका बैंक की भी शाखा है। तो जो बेल्लारी जिला है यहाँ पर मुख्य रूप से कौन कौन से बैंक है? CBI, SBI, BOI, syndicate bank, Pragati Krishna Gramin bank और कर्नाटका बैंक, यह प्रमुख बैंक है बेल्लारी जिले में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41, बेल्लारी में सीएचसी अस्पताल के पास कौन सा मंदिर है? देखिए यह एक अस्पताल है वहाँ का, और यहाँ पर कौन सा मंदिर है? तो मोरगमा मंदिर है। कौन सा मंदिर है? मोरगमा मंदिर है सीएचसी अस्पताल के पास में।
अगला क्वेश्चन है आपका, बेल्लारी का सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा उज्जैनी में। बेल्लारी में एक जगह है जिसको कि उज्जैनी कहते हैं, वहाँ पर बेल्लारी का सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र स्थित है। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? उज्जैनी में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, केनरा बैंक कहाँ है? क्या पूछा है इसमें कि जिले में केनरा बैंक कहाँ पर है? तो चलिए इसका राइट आंसर देख लेते हैं हम। केनरा बैंक है यह कहाँ पर है? तो केसी रोड बेल्लारी में ही केनरा बैंक स्थित है। कहाँ पर है? केसी रोड बेल्लारी में। नाम आप याद रखने की कोशिश कीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बेल्लारी के किले का ऊपरी हिस्सा किसने बनवाया था? आज भी हमने पहले क्वेश्चन देखा था बेल्लारी के किले के बारे में, तो उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है कि बेल्लारी के किले का ऊपरी हिस्सा किसने बनवाया था? ऊपरी हिस्सा तो हनुमप्पा ने इसका ऊपरी हिस्सा बनवाया था और जो निचला हिस्सा है वह हैदर अली ने बनवाया था। किसने बनवाया था? हैदर अली ने इसका निचला हिस्सा बनवाया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, बेल्लारी का क्षेत्रफल कितना है? तो ध्यान में रखिएगा 8461 किलोमीटर है कुल बेल्लारी का क्षेत्रफल। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, तिमलापुरा किसके लिए जाना जाता है? जो तिमलापुरा एक स्थान है यह किसके लिए जाना जाता है? तो भगवान श्री कृष्ण के लिए जाना जाता है। यह भगवान श्री कृष्ण का मंदिर यहाँ पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपका 47 नंबर का, जिले के दो मुख्य रेलवे स्टेशन कौन कौन से हैं? तो इसका राइट आंसर आप ध्यान में रखिएगा, जो बेल्लारी जिला है इसके प्रमुख दो रेलवे स्टेशन कौन कौन से हैं? तो इसका राइट आंसर आपका क्या आ जाएगा? जो बेल्लारी जिला है यहाँ पर प्रमुख दो रेलवे स्टेशन है, एक है बेल्लारी रेलवे स्टेशन और दूसरा आ जाएगा आपका होसपेट रेलवे स्टेशन। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, बोमघट्टा किस भगवान के लिए प्रसिद्ध है? देखिए नाम उधर के ऐसे ही होते हैं जो साउथ के नाम होते हैं वो आप याद रखने की कोशिश कीजिएगा। बोमघट्टा किस भगवान के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा हनुमान जी के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है आपका 49 नंबर का, राघव कला मंदिर सभागार का नाम किसके नाम पर रखा गया है? जो राघव कला मंदिर का सभागार है इसका नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो बेल्लारी राघव के नाम पर रखा गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, बेल्लारी शहर का निकटतम हवाई अड्डा कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा विद्यासागर हवाई अड्डा। मतलब ये जो विद्यासागर हवाई अड्डा है यह बेल्लारी शहर से निकटतम है। वैसे जो बेल्लारी शहर है यहाँ पर जो हवाई अड्डा है वह निर्माणाधीन है, आप याद रखिएगा, अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, जब भी कंप्लीट हो जाएगा तो वहाँ पर भी एक हवाई अड्डा विकसित हो जाएगा। तो यह हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। चलिए आगे बढ़ते वीडियो में मैंने जैसा कि आपको कहा था कि एक क्वेश्चन पूछूंगा मैं आपसे। देखिए आज का क्वेश्चन है आपके लिए क्या है? आज का क्वेश्चन है आपका कि बेल्लारी का विभाजन करके किस नए जिले की स्थापना की गई थी? तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। जिन लोगों को इसका आंसर नहीं मिल रहा है वो पिछला वीडियो देख लीजिए, उसमें भी हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बेल्लारी डिस्ट्रिक्ट से पूछे जा सकते हैं ऐसे क्वेश्चन के ऊपर एक और वीडियो बना है, उसका आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए, तो वहाँ से आपको इसका आंसर भी पता लग जाएगा। और जिनको पता है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि बेल्लारी का विभाजन करके नया जिला किस कौन सा बनाया गया था, कौन से नए जिले की स्थापना की गई थी, और यह अभी की गई थी 2020 में, मतलब पिछले वर्ष ही की गई थी 2020 में। तो चलिए आज का वीडियो हम यही समाप्त करते हैं, मिलते अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye. Video अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जो लोग नए जुड़े जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे आने वाली वीडियो की अपडेट भी आपको मिल जाएगी और NMDC से रिलेटेड आपको सारी क्लासेज इस पे मिल जाएगी, जिसमें आपकी जीके की क्लासेज और टेक्निकल की क्लासेज भी शामिल होगी। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए thank you and bye bye.